विधान सबा चुटनी लड़शे, मायम प्रमूख ओविश्री नी मोटी जाहराचे गे पताधिकारियों साथे मड़ी रण नीती तैयार करवा मा आवशे अमुक बैठको पर चुटनी लड़वानू तेओ विचारी रहाचे न त्यार संगठन मजबूत करवा पर काम करी रहा माँशे आज से बारा तेरा महीन के बाद जो विधान सभा के चुना होंगे गुदरात में उसमें मायम पार्टी इसालेगी कितने सीट पर लड़ेगी ये साबर्भाई तैय करेंगे मगर हम पुरी ताखत के साथ मुकाबला करेंगे हमारा बहुत से साबर्भाई अडिटिफाई भी किया और वहां पर हम अपने संकठन को मस्बूत कर रहे हैं और आज हम सुबा में थोड़ेगी देर के लिए दो दरियापूर विधान सभा के दो मुखामात पर जाकर वहां के जिम्मेदार लोगों से मुलाकाद भी किये असदुद्धीन ओवेश्री अम्दवाद मुलाकाती आउता जे कॉंग्रेस ने जाने के फार पड़ीगे शे तो अधुरामा पूरू दानी लिम्रा ना काउंसिलर श्रहजाद खान पठाने ओवेश्री साथी मुलाकात करता अनिक तर्क वितर्क सर जाया जेना मुलाकात थ यी कॉंग्रेस मान नवाजू निना एंधान होवानी चर्चाय पन वेग पकड़ेऊ छे श्रहजाद खान पठान एमसी विपक्ष नेता पद माटे छे दावेदार श्रहजाद खान पठान ओवेशी तेने मल्या निराजकी घरमावो आवेऊ छे तो कॉंग्रेस विपक्ष नेता पण हजू जाहेर न करता अटकड़ोपन तेश थाई छे शू शेजाद खान पठान कॉंग्रेस नो हाथ छोड़ी शेके छे फरी एक वार शू कॉंग्रेस मा राजी नामाना दौर जोवा मर्श अब आनेक सवाल उभा थाई राजे मुरकात बाद शेजाद खान अने ते आगामी समय मा ते पत्ता खुल शेजाद खान के समय प्रोटेस्ट के समय जब मुझे जेल की गई थी उस समय उन्हें मुझे 2-3 बार मदद उनकी तरफ से मुझे मदद की गई थी तो ऐसे याद धनियवाद के तौर पे मिरी उनसे सुभेक्चा मुलाकात थी जिस तरीके से परिस्तिती है अभी कॉंग्रेस पार्टी की हाँ कुछ कॉमिनिकेशन गैप है दिल्ली और हम लोगों के बीच में लेकिन कही ना कही सौट आउट हो जाएंगे ऐसी फिलाल ऐसी कोई बात है नहीं कि मैं कॉंग्रेस से नाराज हुई और कॉंग्रेस छोड़ कांसिलर श्री सजाद खान यह त्यारे ओवेसी जी ने मलवा गया अजे उओ बानुश के राजकी यह कैंग पन होई शेके सामाजी कैंग पन होई शेके कोई पन रितनू होई शेके तो कॉंग्रेस में आजी भंगान पड़ शे एवी कोई पन वात हुँ नथी मानतू अने क जैटीन साथे नी खास मुलाकात मा कहूं के जैलमा बंध अतीक एहमस साथे मुलाकात न थे शकीने साथे इस्टियोए दाने लिम्राना कॉर्पोरेटर शेजाद खान पठान साथे नी मुलाकात अंगे पन जोना वियो एए एमेम के चीफ असाओदिन ओवेसी हमारे साथ आये हूं उनसे बात करते हैं ओविस साब अविस साब आपको यूपी का रास्ता गुझराच से दिख रहा है हां यूपी का रास्ता आपको नी भारत का हिस्सा है सब चीज भारत में हैं तो हम एक पॉलिटिकल पार्टी ह यहां पर हम हमारे कॉर्परेटर जीते पिछले कॉर्परेशन केलेक्शन में हम गुझरात की जनता का शुक्रियादा करनी आए कि उन्होंने हमको अपनी महबत से आशिरवाद से नमाजा दुआएं दी और हमारे कॉर्परेटर की काम कैसे चल रहा है उनसों एडवाइस करन हम बता रहा हूं विधान सभा के चुनाओं आइंदा साल होंगे 14 मेने 13 मेने के बाद तो अतीक साहब भी सावरमती जेल में है तो हम लेटर लिके सुपरेडेंट साहब को वह हम को इजाज़त नहीं दिये हम आज सुबा में निकल कर जेल को जाकर सुपरेडेंट साहब से मि मिलना चाह रहे थे हमको क्यों रोका जा रहा है क्या वज़े है तो लोकल पोलिस ने का कि आप उदर जाहीं नहीं सकते वरना हम आपको डिटेंट कर लेंगे तो हम बोले ठीक है छोड़िए हमारे शहजाद साहब मुझसे मिलने आए थे और क्योंकि NPR NRC के प्रोटेस्टमन 120 ग्राम सेवको तकालिक नुकसान नो सर्वे करशे हाल ज्यामनगर जिल्लो वधू असर ग्रस्त चने सर्वे मामले रोजगार विभागे बाठक करेशे देशमा चार टका बेरोजगारी दर सामे गुजरात मा बाठका बाठक मा रोजगार निर्मान माते पंड थाई चचर एक लागती वधू रोजगारी नो निर्मान करवा मा आउश्ये लगुतम वेतन दर नूपन पालत कराशे अवेलो छे के ग्राम सेवको नजीक ना जीला वाथी तातकलिक जामनगर जीला मा पहुंची जाई अने 128 ला ग्राम सेवको ने आग कामगिरी मा जोतरी देवा मा आई वाज़गारी बुलेटीन मा अगरवदीशू ना नक्रपरिक बाद